नमस्कार, आप देख रहे हैं BDF news. इंटरनेशनल कबड्डी खिलाड़ी संदीप नांगल अंबिया हत्याकांड का पर्दाफाश हो चुका है। आज हम आपको बताएंगे संदीप नांगल की हत्या किसने कराई, कहां रची गई हत्या की साजिश, कौन कौन गैंगस्टर इसमें शामिल थे और लॉरेंस बिश्नोई और बंबिहा गैंग इस मामले में झूठी जिम्मेदारियां क्यों ले रहे थे। दरअसल संदीप की हत्या 14 मार्च को पंजाब के जालंधर के मलियान गांव में कबड्डी मैच के दौरान 5 अज्ञात हमलावरों ने गोली मारकर की थी, जिसके बाद पूरे पंजाब में यह खबर जंगल में आग की तरह फैली और उसके कुछ देर बाद 5 राज्यों के कुख्यात गैंगस्टर लॉरेंस बिश्नोई ने इस हत्या की जिम्मेदारी ली थी और अगले ही दिन लॉरेंस के विरोधी गैंग devindarbambihagang ने इस हत्या की जिम्मेदारी लेते हुए कुख्यात गैंगस्टर लॉरेंस बिश्नोई को धमकी दी थी। लेकिन अब इस हत्याकांड का राज खुल चुका है। संदीप नांगल की हत्या के मामले में अब पंजाब पुलिस ने दावा किया है कि उन्होंने इस मामले को सुलझा लिया है। रिपोर्ट के मुताबिक कनाडा और मलेशिया में रहने वाले 3 लोगों ने संदीप की हत्या की पूरी षड्यंत्र रची थी। पंजाब सरकार ने इस केस के सॉल्व होने की जानकारी ट्विटर के माध्यम से दी है। पंजाब पुलिस ने शनिवार को दावा किया कि उन्होंने अंतर्राष्ट्रीय कबड्डी खिलाड़ी संदीप नांगल अंबिया की हत्या के मामले को सुलझा लिया है। पुलिस के मुताबिक पेशेवर प्रतिद्वंद्विता की वजह से कनाडा में बसे स्नोवर ठिल्लों की साजिश पर इस घटना को अंजाम दिया गया था। पंजाब पुलिस ने ढिल्लों समेत करीब दर्जन भर लोगों के खिलाफ मामला दर्ज किया है। इसमें 5 शूटर और उन्हें पनाह देने वाले एक व्यक्ति का नाम भी शामिल है। पुलिस ने ऐसे 4 लोगों को भी पकड़ा है जो इससे पहले पंजाब या फिर पड़ोसी राज्यों की जेल में बंद रह चुके हैं। पुलिस ने बताया कि शूटर्स को कनाडा में बैठे ढिल्लों के दिशा निर्देशों पर बुलाया गया था। पंजाब पुलिस के डीजीपी का कहना है कि पुलिस को ढिल्लों की कथित संलिप्तता की जानकारी फतेह सिंह से पूछताछ के दौरान मिली है। स्नोवर ठिल्लों ने कई खिलाड़ियों को अपने फेडरेशन से जुड़ने के लिए मनाने की कोशिश की थी, लेकिन ज्यादातर मशहूर खिलाड़ी संदीप के प्रबंधन वाली मेजर लीग कबड्डी से जुड़े हुए थे, जिससे कि ढिल्लों का महासंघ असफल रहा। फतेह ने यह भी माना कि उन्होंने स्नोवर के फेडरेशन से जुड़ने के लिए कुछ खिलाड़ियों पर प्रेशर भी बनाया था। पुलिस ने कहा है कि अमृतसर का स्नोवर ठिल्लों इस समय कनाडा के ओंटारियो के ब्रैम्पटन में रहता है और वो कनाडा के साथ एक टीवी और रेडियो शो का निर्देशक और प्रोड्यूसर भी है। पुलिस ने सुखविंदर सिंह उर्फ SukhaDuneke पर भी इस खिलाड़ी को मारने की साजिश करने के लिए मामला दर्ज किया है। जालंधर पुलिस ग्रामीण एसएसपी सतिंदर सिंह ने प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान कहा कि फतेह ने स्वीकार किया है कि स्नोवर ठिल्लों के निर्देश पर उन्होंने अमित डागर, कौशल चौधरी, जगजीत सिंह, लकी पटियाल और SukhaDuneke के साथ मिलकर संदीप की हत्या के लिए हमलावरों का इंतजाम किया था। जिन 3 मुख्य लोगों ने इस हत्या का षड्यंत्र रचा था वो थे स्नोवर ठिल्लों, सुखविंदर सिंह उर्फ SukhaDuneke और जगजीत सिंह उर्फ गांधी।
स्नोवर और सुखा कनाडा में रहते हैं, जबकि गांधी मलेशिया में रहता है। जानकारी के मुताबिक सिमरनजीत उर्फ झुज्जर ने SukhaDuneke के कहने पर हमलावरों के छिपने के लिए अपने रिश्तेदार स्वर्ण सिंह के घर में जगह मुहैया कराई थी, जो अब फरार बताया जा रहा है। एसएसपी ने कहा कि हमलावरों की पहचान कर ली गई है और जल्द ही उन्हें गिरफ्तार कर लिया जाएगा। स्वर्ण सिंह के घर से 18 लाइव कार्ट्रिज और 12 बोर राइफल भी बरामद हुए हैं। Team BDF news.
पर अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही बेल आइकन का बटन दबाइए BDF news की खबरें सबसे पहले देखने के लिए।